Hello friends, welcome my YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं नए वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट वीडियो के साथ आ चुके हैं। आज की वीडियो की आपके लिए बहुत ही प्यारी सी और इंटरेस्टिंग जो अपडेट है वो लेकर आ चुका हूँ। यानी कि BHU की तरफ से आपको यहाँ पर जो वैकेंसी है वो आपको देखने को मिल जाएगी। BANARAS HINDU UNIVERSITY VARANASI की तरफ से वैकेंसी, यानी कि यूपी की तरफ से आपको यहाँ पर फिर से एक और जो स्टाफ नर्स की वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड की गई है। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पर देने वाला हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपकी मेरिट के आधार पर आपके यहाँ पर जो भर्ती है वो आपकी करवाई जाएगी, ठीक है। यानी कि यहाँ पर आपका कोई भी जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम है वो आपका नहीं होने वाला है, यानी कि बिना कोई एग्जाम के आपके यहाँ पर जो भर्ती है वो आपकी करवाई जाएगी। साथ में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि यहाँ पर कौन-कौन कैंडिडेट एलिजिबल्स रहेंगे, तो जो एएनएम कैंडिडेट है वो क्या कर सकता है, इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। जो जीएनएम कैंडिडेट है वो भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, पोस्ट बीएससी नर्सिंग कैंडिडेट इस वैकेंसीज को अप्लाई करेंगे, ठीक है। इस प्रकार से सभी कैंडिडेट क्या करेंगे, अलग-अलग कैटेगरी वाइज आप इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, हम फिर इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आप सभी को प्रोवाइड करवाने वाला हूँ। इस वैकेंसी से रिलेटेड कंप्लीटली अपडेट आपको यहाँ पर दूंगा, तो देख लीजिएगा। एडवर्टाइजमेंट रिलीज हो चुका है, BHU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको फुल डिटेल एडवर्टाइजमेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। Application are invited for the post of the one assistant under the DBT project, ठीक है। यानी कि आपकी एप्लीकेशन फॉर्म की यहाँ पर क्या हो चुकी है, स्टार्टिंग आपकी हो चुकी है। डिपार्टमेंट ऑफ द बायोकेमिस्ट्री, यानी कि BANARAS HINDU UNIVERSITY के अंदर बायोकेमिस्ट्री डिपार्टमेंट की तरफ से जो वैकेंसी है वो आपको यहाँ पर दी गई है। वन बाय वन वैकेंसीज के बारे में कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ प्रोवाइड करवाऊंगा। सबसे पहले प्रोग्राम मैनेजर की आपको जो पोस्ट है वो दी गई है, जिसके अंदर graduate in the science from a recognise university, five year work experience एक रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट के अंदर, ठीक है। साथ में आपको क्या होना चाहिए, मास्टर डिग्री हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर आपके पास मास्टर डिग्री है तो वो कैंडिडेट क्या करेंगे, एलिजिबल्स रहेंगे। यहाँ पर देख लीजिएगा सैंतीस हज़ार सात सौ साठ रुपये के हिसाब से आपको जो सैलरी है वो आपको यहाँ पर पे करी जाएगी। उसके बाद में देख लीजिएगा फील्ड असिस्टेंट की आपको जो पोस्ट है वो दी गई है। फील्ड असिस्टेंट की पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास होनी चाहिए। साथ में जो डीएमएलटी वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, इस पोस्ट को अप्लाई करेंगे। यानी कि जिन्होंने लैब टेक्नीशियंस कर रखा है, डीएमएलटी या बीएमएलटी कर रखा है, ठीक है। यानी कि जो कैंडिडेट बीएमएलटी कर चुके हैं या जिन कैंडिडेटों ने डीएमएलटी कर रखी है वो कैंडिडेट क्या करेंगे, इस पोस्ट के लिए एलिजिबल्स रहेंगे। ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपये आपका यहाँ पर क्या रहेगी, जो आपकी सैलरी है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाई जाएगी। उसके बाद में देख लीजिएगा लेबोरेटरी टेक्निकल असिस्टेंट की आपको जो पोस्ट है वो यहाँ पर दी गई है। तो लेबोरेटरी टेक्निकल असिस्टेंट के पोस्ट के लिए graduate in the science from a recognise university, ठीक है। साथ में आपको डीएमएलटी बीएमएलटी के अंदर अगर वर्क एक्सपीरियंस है, थ्री ईयर का अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आप क्या कर सकते हो, इस पोस्ट के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपको तेईस हज़ार छः सौ रुपये आपका एप्लीकेशन जो सैलरी है वो आपको दी जाएगी। साथ में अगर आपने D M L T, M L T, B M L T के अंदर अगर एक्सपीरियंस नहीं है तो फील्ड असिस्टेंट के पोस्ट के लिए जो फ्रेशर कैंडिडेट है वो भी क्या कर सकते हैं, इस वैकेंसीज को यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अब जो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो पोस्ट बची हुई है, जिस पोस्ट के लिए आप अच्छे काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं, नर्स की पोस्ट, जिसके अंदर एन एम कैंडिडेट भी अलाउ रहेंगे, इस चीज़ को ज़रूर से ध्यान रखें। नर्स की पोस्ट के लिए एन एम कैंडिडेट भी एलिजिबल्स होने वाले हैं। यहाँ पर देख लीजिएगा, आपको स्टडी नर्स की जो पोस्ट है वो आपको यहाँ पर अवेलेबल कराई गई है। स्टडी नर्स की पोस्ट के लिए यहाँ पर ए एन एम कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। G N M candidate vacancy को अप्लाई करेंगे, B S C nursing candidate vacancy को अप्लाई करेंगे, यानी कि A N M, G N M और B S C nursing candidate क्या कर सकते हैं, इस पोस्ट को अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी वन थाउजेंड रुपये पर मंथ आपकी जो सैलरी है वो आपको यहाँ पर पे करी जाएगी, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिए, ये तो हो गई पोस्ट के बारे में बात, सैलरी के बारे में बात और एसेंशियल क्वालिफिकेशंस के बारे में बात कि कौन-कौन कैंडिडेट इस वैकेंसीज के लिए एलिजिबल्स रहेंगे, कौन-कौन कैंडिडेट क्या करेंगे, इस पोस्ट को अप्लाई करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर देख लीजिएगा, the upper age limit thirty year रहने वाली है, यानी कि तीस ईयर तक के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई कर सकते हैं। तीस ईयर से ज़्यादा वाले जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट आपको जो एज रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर क्या किया गया है, प्रोवाइड किया गया है, यानी कि अलग-अलग कैटेगरी वाइज आपका जो एज रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर दिया गया है। जैसे ओबीसी कैटेगरी के लिए अगर मैं बात करूँ तो ओबीसी कैटेगरी के लिए आपको थ्री ईयर का रिलैक्सेशन आपको दिया गया है। एससी और एसटी कैटेगरी की अगर मैं बात करूँ तो एससी और एसटी कैटेगरी के लिए फाइव ईयर का एज रिलैक्सेशन आपको प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद में जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी है, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए आपको टेन ईयर का जो एज रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। यानी कि इस प्रकार से आपको अलग-अलग आपको जो कैटेगरी वाइज जो रिलैक्सेशन है वो आपको यहाँ पर क्या किया गया है, प्रोवाइड किया गया है। उसके बाद में आप सबसे इम्पोर्टेंट बात करेंगे कि इसके एप्लीकेशन फ़ीस आपको या फिर इसके एप्लीकेशन फॉर्म आपको किस प्रकार से आपको भरने होंगे। तो यहाँ पर देख लीजिएगा, इस वैकेंसीज के लिए जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे वो भरे जाएंगे ऑफलाइन मोड, ठीक है। यानी कि ऑफलाइन तरीके से आपके एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाएंगे। स्टेप बाय स्टेप आप सभी को यहाँ पर इन्फॉर्म करूँगा कि किस प्रकार से आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसको आपको फिलअप करना है। तो application on the plain paper give the biodata, यानी कि सबसे पहले आपको या तो आप क्या कर सकते हैं, रिज्यूम भी बनवा सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। अगर आप रिज्यूम नहीं बनवाते तो ये जो प्लेन आपको क्या लेना है, पेपर लेना है, जो आपका ए फोर साइज़ का जो पेपर आता है वो आप प्लेन पेपर ले लीजिए। उसके अंदर आपको अपने कम्प्लीटली जो बायोडाटा है वो बायोडाटा वहाँ पर लिखने हैं, ठीक है। बायोडाटा के अंदर क्या क्या चीज़ें आएंगी, नेम आएंगी, फादर्स नेम आएंगे, मदर्स नेम आएंगे, आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन, आपका address, pin code, mail, mobile number, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता दूं इस वैकेंसीज के लिए कि आपके जो मेल और जो मोबाइल नंबर है, ठीक है, यानी कि आप जो ईमेल दोगे उसके अंदर वो और आपके जो मोबाइल नंबर है वो वो दोनों क्या होनी चाहिए, बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए, क्योंकि आगे की जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई जाएगी, ठीक है। जैसे आप एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर दोगे, मेरिट के आधार पर रहेगी, छोटा सा आपका इंटरव्यू रहेगा। उसके बाद में आपको क्या करना है, जैसे ही आप आगे की स्टेप होगी वो आपको मेल के माध्यम से या मोबाइल नंबर के माध्यम से आपको यहाँ पर क्या कही जाएगी, बताई जाएगी। तो आपको प्लेन कागज़ के ऊपर अपना बायोडाटा लिखना है, साथ में आपको name of two reference, detail of the education career आपने रेफरेंस लिखने हैं, साथ में अटेस्टेड करनी है कॉपीज, जैसे मार्कशीट आपने अगर ए एन एम किया है तो ए एन एम की सभी मार्कशीट, जी एन एम किया है तो जी एन एम की सभी मार्कशीट, बी एस सी किया है तो बी एस सी की सभी मार्कशीट, उनकी सभी फोटोकॉपी वहाँ पर क्या करनी है, अटैच करनी है। Certificate and detail of the work experience, अगर आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है तो आपको क्या करना है, अपना जो वर्क एक्सपीरियंस है उसको आपको ज़रूर से लगा देना है, क्योंकि ये आपके लिए क्या रहेगा, सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा, आपको प्रायोरिटी मिल जाएगी अपने एक्सपीरियंस से, तो अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर ज़रूर लगा दीजिएगा। उसके बाद में should reach through the post of the principal investigator, department of the biochemistry, institute of the medical science, Banaras Hindu university, ठीक है, वाराणसी। इसके अंदर आपको क्या करना है, जमा कराना होगा। 21 डेज़ के अंदर आपको जमा कराना है, देख लीजिएगा। जिस दिन से आपके एडवर्टाइजमेंट रिलीज हुए उस दिन से 21 डेज़ के अंदर अंदर आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिलअप कराना होगा, ठीक है। उसके बाद मैं आपको बता दूं, आपके लिए कॉल किया जाएगा इंटरव्यू के लिए, यानी कि आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और इंटरव्यू के बाद में आपका वहाँ पर, इंटरव्यू के तुरंत बाद में आपका वहाँ पर क्या होने वाला है, आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा कि आपका सिलेक्शन हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। ये क्या रहेगी आपके एप्लीकेशन फॉर्म की जो प्रोसेस है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, यानी कि इस प्रकार से आपको क्या करना है, एप्लीकेशन फॉर्म को आपको फिलअप करना होगा। ऑफलाइन तरीके से होगा, सारी डिटेल मैंने आपको बता दी है वन बाई वन स्टेप तरीके से कि किस प्रकार से आप एप्लीकेशन फॉर्म को भरेंगे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ कि BANARAS HINDU UNIVERSITY यानी कि BHU UP की तरफ से आपको एक और प्यारी सी जो अपडेट, साथ में आपको चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करना है। बाकी आपको मिलते हैं कोई नई अपडेट के साथ। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यूपी से हो चुका धरना का आज तीसरा दिन हो चुका है, काफ़ी जोर शोर से धरना चला हुआ है, तो कंप्लीटली अपडेट देने वाला हूँ। फिलहाल में अभी अभी एक और बहुत ही प्यारी सी जो अपडेट है सीएचओ की तरफ से निकल कर आ रही है, उसके बारे में भी आप सभी को यहाँ पर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवाऊंगा, तो वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिएगा। नर्सिंग की जितनी भी आपको अपडेट हैं, जितनी भी आपकी वैकेंसियाँ हैं, सभी आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी। आपको कंप्लीटली अपडेट, कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाऊंगा। तो सभी कैंडिडेट्स अपने फ्रेंड के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे सभी को अपडेटेड वीडियो के बारे में पता चल सके, अपडेटेड वैकेंसीज के बारे में पता चल सके। Thank.